हेलो दोस्तो नमस्कार प्रनाम आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है आज हम आप सभी को बताने वाले हैं आख के फायदे और आउस्दिये गुनों के बारे में दोस्तो आख अनेक औस्दिये गुनों से संपन एक खास परकार का पौधा है जिसकी पाचान एक औस्दिये आरवेदिक जड़िज भूटी के रूप में की जाती है आख का पौधा आम तोर पर बंजर जमीन पर अपने आप उग जाती है इसे पाने की उतनी आउसकता नहीं पड़ती है आख के पौधे के पत्ते बरगत के पत्ते के पत्ते के समान पाया जाता है इसके फूल का रंग बैगनी यम सफेद होता है आख में कुछ ऐसा खास तत्त पाया जाता है जिससे कई गंभीर बीमारियों का इलाज किया जा सकता है आख का मदार के भी नाम से जाना जाता है दोस्तो आख में अनेक पारकार का स्वास्थबर्धक गून पाये जाते हैं जिन से प्राप्त होने वाले लावों में परमुक लाव निम्द पारकार है दोस्तो मेरे चैनल पर बने रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूले दोस्तो आख के दूध में खास परकार के सक्तिसाली तत्व पाये जाते हैं जिनकी मदद से कान का दर्द दूर किया जा सकता है आप रूई की सहायता से एक एक या दो भून कान में डाल सकते हैं आख के पतों में कुछ ऐसा तत्व पाये जाते हैं जिसके पतों को पीश कर लेप बना कर जदी सीर पर लगा दिया जाये तो सीर का दर ठीक हो जाता है दोस्तों आख के दूध में अनेक परकार के एंटी इंफलेमेटरी और एंटी सेप्टिक गुन पाये जाते हैं जो त्वाचा पो होने वाली सूजन जलन तथा लालीमा को कम करने में मदद करता है इसके साथ ही इसका एंटी बेक्टिरियल परभाव कई संकर्मनों को बढ़ने से रुकता है दोस्तों बाबा सीर से परिशान लोगों के लिए भी आख का इस्तिमाल करना काफी लबदायक हो सकता है आख के पतों को पीश कर बाबा सीर के घाव पर लगाने से दर्द में आराम मिलता है इसके साथ ही घाव जल्दी ठीक हो जाता है दोस्तो इसके साथ ही आग के कई नुक्सान दायक भी है जैसे चकर आना, सांस लेने में दीकत होना, उल्टी या जी मिचलाना, सीने में जलना, पेट में दर्ध होना, बीपी बढ़ जाना, त्वाचा में खुजली वा जलन होना, इत्यादी दोस्तो किशी परकार की जनकारी के लिए अपने नजदी की डॉक्टर की सलाह आप ले सकता हैं, दोस्तो मेरा वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में, कमेंट जरूर कर, धन्यबाद